ओम स्यान्ति सदा खुष रहना परमात्म संतान का अधिकार है सोच लें यदि भगवान के बच्चे ही खुष नहीं रहेंगे तो भला इस अंसार में कौन खुष रहेगा जिनका प्रभु मिलन हुआ जिनका स्रंगार स्वयम भगवान ने किया जिनको आप खुलते ही भगवान से मिलन होता है जिनका भगवान पर अधिकार हो गया वे ही यदि खुष नहीं रहेंगे तो भला कौन खुष रहेगा सोचो जिनके द्वार पर स्वरक की बादसाही खड़ी हो भगवान जिनके सम्मुक ताज और तिलक लेकर विराजमान हो स्वयम भगवान वरदान देने के लिए जिनका अहवान कर रहे हो वही यदि खुष नहीं होंगे तो भला कौन खुष होगा तो आईए हम खुषी से अपने जीवन का स्रंगार करें खुषी जो हमारी बहुत बड़ी संपत्ती है खुषी जो सबसे बड़ी खुराक है जो संपूर्ण स्वास्त का राज है जिससे वातावर्ण में खुसबूर फैल जाती है जिससे सेवाओं में सरलता आ जाती है ऐसी खुषी को हम अपने जीवन का अविनासी अंग बना ले बाते तो आएंगी और चली जाएंगी जाने वाली बातों से अपनी खुषी को क्यों अस्त करें देखिए दुसरों की बातों का महत्वी कितना होता है जरा अगर गहराई से चिंतन करें तो जो व्यवार दूसरे लोग करते हैं या जो बोल वो बोलते हैं वो तो मुल्यहीन हैं उन मुल्यहीन बातों के कारण हम अपनी मुल्यवान खुशी को क्यों नस्थ कर दें इसलिए अपने विचारों को जरा उपर उठा दें अपनी महनताओं की ओर आगे चलें और ये छोटा पन, ये sensitive nature ये feeling आने की आदत ये छोट-छोटी बातों पर mood फो जाना इससे जरा उपर उठ जाएं हम महान हैं, हमें महान कारिये करने हैं हम कोई छोटे नहीं हैं देश का भी कोई बड़ा नेता हो वो छोट-छोटी बातों में नहीं रहता सोचो, प्राइम इनिस्टर जिसको बड़े-बड़े कारिये करने हैं वो यदि feeling में रहे तो वो बड़े-बड़े कारिये कैसे करेगा, क्योंकि इन छोटी-छोटी फिलिंग्स से उसकी सक्तिया नस्त हो जाएंगी हम तो सबसे बड़े हैं, हमें सबसे महान कारिये करने हैं, संसार का कल्यान करना है हम पूरवज हैं, कल्प रक्स की जड़े हैं, हम तो बाप समान हैं, हमारी खुसी का प्रभाव सारे संसार पर पड़ता है हम यदि खुस रहते हैं, तो संसार की उनेक आत्माएं खुस होंगी, सुखी हो जाएंगी और यदि हमने खुसी खो दी, तो उसका प्रभाव करोडो करोडो आत्माओ पर पड़ेगा तो अपने को ऐसा responsible समझते हुए, ज्यान के चिंतन के द्वारा अपनी खुसी की खुराख को बढ़ाते चले जितने सुंदर संकल्प हमारे मन में होंगे, उतना ही हमारा द्रश्टी कोन उचा होगा, और छोचोटी बाते हमें प्रभावित नहीं करेंगी तो आज सारा दिन हम इस संकल्प से बहुत खुश रहेंगे, इस जीवन में मुझे किसका साथ मिला, खुशी और नसे से हमारा चेहरा सारा दिन चमकता रहे, और सारा दिन अभ्यास करेंगे मैं आत्मा, रकूटी सिंगासन पर विराजमान हूँ, अपने स्वरूप को निहारेंगे फिर चारो और देखेंगे, संसार में करोडो करोडो आत्माएं, जोतियां हरे के सरीर में चमक रही हैं अब हम सभी को अभिश चलना है, मैं आत्मा अपने भ्रकूटी सिंगासन को छोड़ कर उड़ चली परमधाम में पहुँच गई श्यान्ती के सागर के पास, उसकी श्यान्ती की तरंगे मुझ में समाने लगी परमात्म श्यान्ती स्वय में भरकर, मैं आत्मा बापीस आई भ्रकूटी की कुटिया में पुनह विराजमान और मुझ से ये श्यान्ती की तरंगें चारों और फैलने लगी संसार की सभी आत्माओं को श्यान्ती का दान मिलने लगा ये अभ्यास हर गंटे में एक दो बार अवस करेंगे ओम श्यान्ती